Welcome to online and offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आज की जो अपडेट है, ये अपडेट थोड़ी सी डिफरेंट है, क्योंकि इस वीडियो में आईटीआई वाले बच्चों के लिए मैं पांच ऐसी इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ जो आपके लिए इम्पोर्टेंस रखती है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चीज़ें मैंने इंक्लूड की है। मैंने सोचा कि पांच वीडियो बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है, उसमें मेरा भी टाइम वेस्ट होगा और बच्चों का भी यहाँ पर टाइम और जो है यहाँ पर डेटा वेस्ट होगा। इसलिए I thought कि मैं जो है कंबाइन करके पांचों अपडेट एक साथ लेकर आ जाता हूँ, जिससे कि बच्चों को एक ही टाइम पे सुविधा इजीली मिल जाए। तो पहली जो अपडेट निकल के आ रही है वो आ रही है कि एचसीएल जो कंपनी है उसके आप लोगों को पता ही है डिफरेंट डिफरेंट जो क्वालिफिकेशन होती है उसके बेसिस पे वैकेंसीज निकली थी अप्रेंटिसशिप की, तो उसका डीवी चालू हो गया है। मैं प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दूंगा। आईटीआई वालों ने अप्लाई किया तो आईटीआई वाले देखो, ग्रेजुएशन वालों ने अप्लाई किया था ग्रेजुएशन वाले देखो, सारा आपको डिटेल डिस्क्रिप्शन में लिंक जो दे रखा है उससे पता चल जाएगा। इन केस आपको पांचों इन्फॉर्मेशन से कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको लगता है कि डिटेल बहुत ज़्यादा चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर देना, जिस पर सबसे ज़्यादा कमेंट आएंगे मैं जो है उस पर एक सेपरेट वीडियो लेकर आ जाऊंगा। इससे आप लोगों का जो भी डाउट होगा वो इजीली क्लियर हो जाएगा। ठीक है, पहली बात क्लियर। दूसरा जो यहाँ पर है अपडेट वो है टाटा मोटर्स में ट्रेड अप्रेंटिस की भर्तियाँ निकली है। और आपको बता दूं कि आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। डिटेल्स आपको सारी की सारी यहाँ पर मेंशन कर रखी है, कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं कर सकता। इन्होंने यहाँ पर साइट भी दे रखी है। लेकिन एक चीज़ आपको मैं बता दूं, अगर आप यहाँ पर सिलेक्ट हो जाते हैं और आप लोगों से पैसे मांगे जाते हैं तो आप लोग समझना कि ये वैकेंसी फेक है, आप लोगों को एक रुपया भी यहाँ पर नहीं देना है, क्योंकि ना ही हम किसी वो साइट पे विश्वास कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से, ना ही हम किसी न्यूज़पेपर पे विश्वास कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है आपने क्लासीफाइड सेक्शंस देखे होंगे। क्लासीफाइड क्या, बीच बीच में भी कभी ऐसी खबरें आने लग जाती है कि बच्चों के लिए वैकेंसी निकाली गई लेकिन वो फेक थी। तो जहाँ पर आप लोगों से एक रुपया भी मांगा जाता है नौकरी के लिए तो वहाँ पर आप लोगों को अप्लाई नहीं करना। अगर अप्लाई कर भी दिया है गलती से तो आप लोग जो है वहाँ पर नौकरी के लिए जाएंगे या अप्रेंटिसशिप के लिए जाएंगे तो आपको एक रुपया भी नहीं देना है। यहाँ पर पैसे की बात आ गई, वहाँ पर समझो फ्रॉड चल रहा है और जो है वो वैकेंसी बिल्कुल फेक थी। और एक और चीज़ बता दूँ, जो बच्चे इसमें अप्लाई करेंगे ना, उनको जिनकी परसेंटेज बहुत कम है, चालीस से पैंतालीस है या फिर तैंतीस है या फिर चार पैंतीस है, वही अप्लाई करें। जिनकी परसेंटेज साठ है, सत्तर है, अस्सी है, नब्बे है या उससे ऊपर है तो वो अप्लाई मत करना। मैं इतना इंपॉर्टेंस नहीं दूंगा क्योंकि इस कंपनी में जो है उस तरीके की चीज़ें आप लोग को नहीं सिखाई जाएगी जिस तरीके की एक आपको जो है बेहतरीन I O C L, O N G C, D R D O जैसे डिपार्टमेंट में सिखाई जाती है। तो थोड़ा सा इस चीज़ को देख के चलें।
नेक्स्ट जो अपडेट निकल के आ रही है वो अपडेट है आपकी नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे की। आप लोगों को पता ही है अभी थोड़े समय पहले डीवी निकला था इसका, और इन्होंने जो है यहाँ पर क्या किया कि डीवी की डेट में चेंजेस कर दिए हैं। इन्होंने जो पहला वाला नोटिस था उसे जो है फ्रीज कर दिया है, ये आप देख सकते हैं। और इन्होंने जो है नया नोटिस निकाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो डेट इन्होंने जो है पता नहीं लेटेस्ट दे रखी है, आज की डेट दे रखी है। लेकिन जिन बच्चों का डीवी है वो यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड करो और सारी डिटेल्स आप लोगों को मिल जाएगी। इसका लिंक भी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। किसी भी तरीके की परेशानी हो कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि सर इस टॉपिक पे हमें वीडियो चाहिए, कैसे प्रोसीड करें। I promise कि कल या परसों तक उस टॉपिक पर आप लोगों को वीडियो मिल जाएगी पांचों में से। नेक्स्ट आप लोगों को पता ही है कि PGCIL department यानी एन आर वन का जो है उसमें आप लोगों के लिए वैकेंसीज निकली थी अप्रेंटिसशिप की, ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकते थे, ITI वाले बच्चों के लिए भी निकाली गई थी और नॉन जो टेक्निकल बच्चे थे उनके लिए भी निकाली गई थी। तो उसका भी यहाँ पर डीवी अपडेट आ चुका है। प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, पूरी डिटेल्स आप जाकर देखें। अगर आपको लगता है कि आपको चारों में से इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे बता देना, ठीक है। तो ये भी एक अपडेट इंपॉर्टेंट है, अ, मैंने अलग वीडियो ना बनाकर आपको एक ही में सारी चीज़ें बता दी है। नेक्स्ट जो अपडेट निकल के आ रही है हमारे सामने वो है आप लोगों के स्कूल कॉलेज ITI जो है या फिर कोई भी टेक्निकल डिपार्टमेंट है, वो स्कूल की बात कर रहा हूँ मैं या फिर आप लोग के कॉलेजेस की बात कर रहा हूँ, वो खुलने की पॉसिबिलिटी जैसे कि मैं शुरू से कहता आ रहा हूँ सितंबर में है। तो जो डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़पेपर्स हैं या फिर अलग डिपार्टमेंट है वो भी इसी बात पे चर्चा कर रहे हैं। और ये लेटेस्ट अपडेट है, परसों की अपडेट है, कहीं आप सोचो कि पुरानी खबर दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोगों के स्कूल कॉलेज या फिर जो टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस हैं वो खुलने की संभावना आप लोगों की सितंबर में है, जैसे कि मेरे पास खबर आ रही है। इसके अलावा और भी मतलब सोर्स है जहाँ से यही खबर आ रही है कि आप लोगों के कॉलेजेस हैं, जो स्कूल्स हैं, जो फिर ITI इंस्टीट्यूट्स हैं, वो खुलने की पॉसिबिलिटी सितंबर में ही है। एग्ज़ाम की अपडेट अभी तक ये निकल के आ रही है, ITI की बात कर रहा हूँ कि जो आप लोग फर्स्ट ईयर वाले हैं उनके एग्ज़ाम ना होने की पॉसिबिलिटी है, बाकी जो अभी फाइनल ईयर में है उनका जो है यहाँ पर एग्ज़ाम होने की पूरी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि ये बात आ रही है कि उनको पास कैसे किया जाएगा, लेकिन इस पर भी प्रॉपर क्लैरिफिकेशन नहीं आया अभी तक, सब कुछ पेंडिंग है, डिपार्टमेंट भी चीज़ों को नहीं सुन रहा है ईजिली। आप लोगों को पता ही कितने प्रोटेस्ट चल रहे हैं, अभी परसों भी एक प्रोटेस्ट चला था नौ तारीख को, उससे पहले भी इतनी सारी मीटिंग्स हुई है ए I R F की, और गोपाल जी ने आप लोगों को पता है कितने सारे मुद्दे उठाए हैं। देखते हैं कितना सक्सेसफुल हो पाता है नहीं हो पाता। बाकी जैसे जैसे मेरे पास अपडेट आती है वो भी आपको कंफर्म करूंगा। और मैंने जो गौरव जंक्शन चैनल है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे ही दिया है लिंक उसका, उससे भी ज्वाइन करें, क्योंकि वहाँ पर भी आप लोगों को डिफरेंट डिफरेंट तरीके की वीडियोस मिलने वाली है, चाहे ITI बेस्ड हो, चाहे नॉन ITI बेस्ड हो, या फिर किसी पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड वीडियो वो स्टार्ट होने वाली है उस पर, बट उसके लिए थोड़ा सा वेट करो। Thank you so much, keep in touch. Channel को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आने वाली वीडियोस आप लोग को टाइमली मिलती रहे। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, एक छोटा सा काम और करो, बेल आइकन दबा दो, क्योंकि वो प्रेस नहीं करोगे तो अपडेट्स आप लोगों से मिस हो सकती है। धन्यवाद।